जायज फंड जो हक है राज्यों का वो फंड नहीं दे रही है दूसरा तरीका गवर्नर्स के और लेफ्टिनेंट गवर्नर के जरीए रोज काम में टांगडाती है हर काम में टांगडाती है और तीसरा तरीका एजनसीज को छोड़के जिसको मर्जी पकड़के जेल में डाले जा रहे हैं जिसको मर्जी पकड़के जेल में डाले जा रहे हैं सबसे पहले में पहले तरीके पर आता हूँ यहां पे पिनर विजियन साब बैठे है basin direct निगारे ओर दिल्ली का मुक्य मंत्री का मुक्य मंत्री और कई सारे राज्यों के मंत्री गणाय हुए हम सारे रोज इस बात को जेल रहे हैं कि जो जाय जो फंड उस राज्य के बनते हैं वो फंड हमें नहीं दिये जा रहे हैं अगर केरला के लोगों को उनके हक के फंड नहीं दिये जाएंगे तो काम कैसे चलेगा, सरकार कैसे चलेगी केरला की सरकार कैसे चलेगी तमिलाडू की सरकार कैसे चलेगी और हम यह भीक मांगने नहीं आए विजियन साथ यहाँ पे अपने घर के लिए अपने परिवार के लिए पैसे मांगने नहीं आए अपने बच्चों के लिए अपने भीवी बच्चों के लिए पैसे मांगने नहीं आए वो केरला के लोगों के लिए पैसे मांगने आए हैं आज पंजाब के मुख्यमंतरी आपने तीन करोड लोगों के लिए फंड मांगने के लिए आए हैं मैं दिल्ली का मुख्यमंत्री अपने दिल्ली के दो करण लोगों का हक मांगने के लिए आया हूँ समविधान में लिखा है कि कितना पैसा किस सरकार को मिलेगा ये वाला टेक्स आएगा मैं इंकम टेक्स में था ये थोड़ा सा जादा जानता हूं इसको तो कितना फंड कौन सी सरकार कितना फंड इस्तेमाल करेगी कैसे इस्तेमाल करेगी फनेंस कमिशन होगा फनेंस कमिशन तै करेगा ये पैसा केंदर के पास जाएगा ये पैसा राज्यसर का अरे जो हमारा हक है हमारा नहीं लोगों का हक है केरला के लोगों का हक है तमिलाडू के लोगों का हक है वेस्ट बिंगॉल के पंजाब के दिल्ली के लोगों का हक है वो हक आप कैसे छीन सकते हैं लोगों का आप उनका काम कैसे रोक सकते हैं अगर आप हमारे लोगों के पैसे नहीं देंगे तो हम सड़के कैसे बनाएंगे बिजली कैसे देंगे लोगों का विकास कैसे करेंगे मैं भी एक दो बैनर देख रहा था उसमें लिखा था कि केरला के 8400 करोर रुपे रोके हुए और मान साथ से मैं थोड़े दिन पहले बात कर रहा था पंजाब के भी 8000 करोड़े से ज्यादा पंड रोके हुए हैं अब एक एक फंड अभी पंजाब सरकार थोड़े दिन पहले सुप्रीम कोट में गई कि हमारा पैसा रिलीज नहीं कर रहे आडीफ का पैसा लगए 4500 करोड़ रुपे आडीफ का रूरल डवलप्मेंट सुप्रीम कोट की हेरिंग अब अगले अफ्ते फिक्स हुई है और तुरंत केंदर सरकार से फोन आ आगया आईये बैठके बात करते हैं तो हम छोटी-छोटी बातों के लिए सुप्रीम कोट जाएंगे क्या ये क्या बत्तमीजी है आप अपना काम क्यों नहीं करते हैं हम हर लोगों को जानके ताज्यूब होगा दिल्ली के लोग मिलके साल में 2 लाख करोड रुपए का इंकम टैक्स देते हैं 2 लाख करोड और उस 2 लाख करोड में से बदले में दिल्ली के लिए हमें कितना पैसा मिलता है कह सकते आप लोग 2,00,00,00 करोड रुपे हम केंदर सरकार को देते हैं दिल्ली के लोग मिलके income tax में और उस 2,00,00 करोड में से दिल्ली के लोगों को एक साल में 325 करोड रुपे मिलते हैं इतना तो अंग्रेजों ने भी नहीं लूटा होगा सौ साल में जितना ये लोग लूट रहे हैं